नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
कानपुर मेट्रो की सफाई के लिए इटली से ब्रश मंगाए जा रहे हैं। जल्द ही इनकी डिलीवरी भी हो जाएगी। इसके बाद ऑटोमेटिक वॉशिंग प्लांट का काम पूरा हो जाएगा। मेट्रो ट्रेन संचालन के बाद डिपो में पहुंचने से पहले ही वॉश हो जाएगी। इसके लिए डिपो से पहले ट्रैक पर वॉशिंग प्लांट तैयार किया जा रहा है। रात में हर एक कोच की सिक्योरिटी स्क्रीनिंग भी होगी। मेट्रो कोच की धुलाई के लिए इटली से मंगाए जा रहे ब्रश बेहद खास होते हैं। इन ब्रश से ही बुलेट ट्रेनों की सफाई भी की जाती है। इन ब्रशों की लाइफ ज़्यादा होने के साथ ही ये बेहद सॉफ्ट होते हैं। ये गोल गोल पानी के शावर के साथ घूमेंगे। इनके बीच से 3 किलोमीटर की रफ्तार से ट्रेन गुजरेगी और कोच धुलते जाएंगे। ट्रेन के भरते ही ब्रश और शावर ट्रेन को धुलने के बाद सुखा भी देंगे। वॉशिंग प्लांट को मेट्रो डिपो के पास ही बनाया गया है। देश में पहली बार ट्रेन पियर कैप का इस्तेमाल कर वॉशिंग प्लांट तैयार किया जाएगा। गीतानगर स्टेशन से जब मेट्रो ट्रेन डिपो के अंदर जाएगी तो डिपो के अंदर पहुंचने से पहले ही ये ट्रेन खुद साफ हो जाएगी। डिपो में आते और जाते समय दोनों बार बाहर से अच्छे से धुलाई हो जाएगी। ट्रेन की सफाई में करीब 5 मिनट लगेंगे। दोनों साइड 3-3 ब्रश लगेंगे। ट्रीटमेंट में धुलाई के बाद यूज हुए पानी को ट्रीट किया जाएगा। इसके लिए पॉलिटेक्निक डिपो में पानी को रिसाइकल करने के लिए 2 ट्रीटमेंट प्लांट तैयार किए गए हैं। वॉशिंग प्लांट में ट्रेनों की सफाई और मेंटेनेंस सेट में ट्रेनों की मरम्मत आदि से निकलने वाले केमिकल युक्त पानी को रिसाइकल करने के लिए 70,000 लीटर प्रतिदिन की क्षमता का ETP लगाया गया है। वॉशरूम और फ्लोर की सफाई से निकलने वाले पानी को रिसाइकल करने के लिए 10,000 लीटर रोज की क्षमता का सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट भी दिया गया है। IIT से मोती झील स्टेशन के बीच 6 ट्रेनों का संचालन होगा। इसमें 4 का संचालन होगा और 2 बैकअप में रहेंगी। मौजूदा समय में 2 ट्रेन संचालन के लिए तैयार है, जबकि 2 ट्रेनों को तैयार किया जा रहा है। वहीं सुरक्षा के तहत रोजाना संचालन बंद होने के बाद हर एक ट्रेन को स्कैन किया जाएगा। Bureau report, IPN।